चरिया कि बैंग निफ्टी हो या कोई बार लगता है कि यह साइडवेज है और फिर हम बड़ा ट्रेंड जब आना शुरू होता है तो तो यहां आपको दिखेगा कि बैंग बैंड की अपर बैंड भी नीचे आ रही थी और लोवर बैंड ऊपर जा रही थी जिसे हम कहते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो कि श्रिंग तो हो चुकी है पर श्रिंग होने के बाद दिखकर दिया है कि ब्रेक आउट कहां पर आएगा तो ब्रेक आउट के लिए वी के लिए एलिमेंट्स और प्राइज एक्शन का सबसे इंपोर्टन पार्ट है गैप अप डाउन तो यहां पर आप देख सकते हो कि यह तिन तक तो बैंड नयरो ही थी इन इसमीर बेंड धिकर बट यह जो बैंड नयरो थी उसे वाइड होने के लिए गडान के शाht वह वाइड वह ही और के कहांप टूंज दिया, देखे दोस्तों इस जीम आप यहां पर बैंड शुका है जै ने clear बता रहा है कि bad news may come और आप देख सकते हो कि जैसे gap down open हुआ यहाँ पर बेंड उपर की और जा रही है उसकी value भी check कर सकते हैं यहाँ पर बेंड की value दीखेगी जैसे कि यह जो candle थी जब narrow थी ballinger band that time upper band की value 41756 थी और यहाँ बढ़ गई यहाँ उपर की और जा रही है और lower band की value was 41531 वो नीचे की और जा रही है यहाने तुनों opposite side जा रहे है तो इसका मतलब clear है कि broad होने की तैयार ही है पर यहाँ पर एक जो चीज है जो sideway markets में हमें बहुत ही help करेगा वो gap down तो जब भी आप narrow setup यूज़ कर रहे हो narrow setup याद रखेगा कि we should combine the price action to find the proper breakout यहाँ भी हो याने की बड़ी movement तो आना तया है वो upper band और lower band भोड़ रहा है लेकिन कौन सी और उसके लिए हमें help करेगा gap down अभी यहाँ आप आप देख सकते हो जैसे ही यह candle का low edge break होता है राइट वो हो चुका है यह आज का candle है अभी यह जो narrow movement ही उससे हमें छुट का मिल गया है अभी smooth zone में हम enter होने जा रहे हैं और upper band और lower band के बीच में gap इतना बढ़ता रहेगा इतना fall आने का chances है fall तब तक आ सकता है जब तक यह gap down फिल नहीं होता है राइट अभी यहाँ प्रिविए फिल्ट इस gap down ओके and gap must be filled ऐसी theory से जितना हो सके दूर रहेगा ओके अभी filler के लिए यह जो ब्रॉड जैसे यहाँ पे भी narrow हुई थी यहाँ पे कोई gap up gap down नहीं था बट इस टाइम हमें gap up or gap down मिल रहा है इवन हमें और भी price action से combine कर सकते हैं जैसे lower top बनना तो clear कर दिख रहा है कि सबसे चीज है हमें analysis करना है नस्दीक के area में तो यह gap down है तो यह culture low था it was 40950 वहाँ से false हुआ है दिखते हैं कितना गीड़ सकता है निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में there was no gap down बैंक निफ्टी में हमें यह चीज मिली है तो यह हो गया narrow और तो इसको ध्यान रखिएगा चलिए निफ्टी भी देख लेते हैं कि थोड़ा issue आ रहा है अभी trading view में ठीक है निफ्टी में तो gap down है नहीं आप देख सकते हो देखो दूस्तों यहां कोई gap down नहीं है बेंड भी ठीक है अपर बेंड और लोवर बेंड एखी डाइरेक्शन में जा रही है लेकिन बैंक निफ्टी जो थी उसने बता दिया है कि मैं अभी broad होने वाली हूं यहना कि volatility बहुत develop होने वाली है और कौन सी side तो वह आपको बता रहा है gap down ताज इतना है दूस्तों फिर मिल्ट देए नहीं वीडियो के साथ तर तक लिए goodbye take care follow the stop loss